नमस्कार, आप देख रहे हैं लोकसभा चुनाव पर हमारा खास शो बैटल 2024। मैं हूं आपके साथ परवीन शेख। लोकसभा चुनाव अपने अंतिम पड़ाव पर है। 543 सीटों में से चार सौ उनतीस सीटों पर वोटिंग पूरी हो चुकी है। छठे चरण में 25 मई को वोटिंग है, जिसमें Bihar और पश्चिम बंगाल की 8-8 सीटों पर वोटिंग है। लेकिन इन दोनों राज्यों का सियासी तापमान काफी गर्म है, क्योंकि दोनों ही राज्यों से ऐसी खबरें सामने आ रही है जिसका छठे चरण के चुनाव पर असर पड़ सकता है। पांचवें चरण के चुनाव के बाद Bihar के Chhapra में RJD और बीजेपी समर्थकों के बीच खूनी संघर्ष देखने को मिला, जिसमें एक शख्स की जान चली गई। ये घटना उसी बूथ पर हुई जहां Rohini Acharya विजिट के लिए गई थी। Chhapra में Rohini Acharya के खिलाफ नारेबाजी भी हुई थी, जिसके बाद ये घटना सामने आई। आपको बता दें कि सारण से इस बार लालू की बेटी Rohini Acharya चुनावी मैदान में हैं और उनका मुकाबला बीजेपी के राजीव प्रताप रूडी से है। वहीं बंगाल में कांग्रेस के अंदर छिड़ी जंग और तेज हो गई है। इस जंग में कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun kharge बैकफुट पर हैं, तो प्रदेश अध्यक्ष adhir ranjan चौधरी हथियार डालने को तैयार नहीं है। उन्होंने खड़गे पर पहले से ज्यादा तीखी बयानबाजी की है। इन दोनों राज्यों में छठे चरण की इस जंग का क्या असर होगा चुनावों पर, इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar और capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव कुमार। आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, जिस तरह से Bihar से जो खबर आई है, उसका आने वाले चरण में जो चुनाव है उस पर कितना असर हो सकता है?
देखिए, ऑल ऑफ अ सडन लोगों को लगने लगा कि ये जंगल राज की वापसी हो गई। अभी तो Rohini Acharya जीती भी नहीं है, शायद जीत भी नहीं रही है, रिजल्ट कुछ भी हो सकता है। लेकिन जिस तरीके से फिर वही गोली, फिर वही बारूद, फिर वही हत्या, फिर वही किडनैपिंग, Bihar के लोग सहम जाते हैं। ये नहीं होना था। और अगर इस तरह की घटना पहले या दूसरे फेज में हो गई होती तो माहौल कुछ और ही बदल गया होता। पिछली बार की तरह RJD को फिर जीरो बटा सन्नाटा हाथ लगता। आम लोग पीसफुल तरीके से जिंदगी जीना चाहते हैं और जब ऐसा लगता है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी आ गई है जो गुंडागर्दी को बढ़ावा देती है, लॉ एंड ऑर्डर को बिल्कुल खत्म कर देती है, जंगल राज आ जाता है, तो इससे लोग डर जाते हैं। और जब लोग डरते हैं तो फिर ये कास्ट, रिलीजन, रीजन, लैंग्वेज, इस तरह के जितनी भी ये जो अलग-अलग श्रेणियां हैं वो खत्म हो जाती हैं। जिंदगी सबको प्यारी है और आप उस तरह के वाकया को फिर से दोहराते हैं जिसके लिए आप बदनाम हैं, तो लोगों को लगता है कि my God, जीत गई तो फिर यही काम होगा। तो इसका डायरेक्ट इंपैक्ट फिफ्थ, लास्ट के दो सिक्स्थ एंड सेवेंथ फेज पे, जहां ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टी मजबूत है, ये लास्ट बेस्टन था, तो इसका तो सीधा सीधा असर देखने को मिलेगा, क्योंकि हर जगह यही चल रहा है कि गोली बारूद चल रहा है। ये तो और Bihar के किसी इलाके से नहीं, ये बंगाल में हो रहा है आजकल। Bihar, यूपी में, यूपी में आपने सुना कहीं गोली वोली चल रही हो? तो ये जो है बहुत ही विपक्ष के लिए बड़ा ही खतरनाक मसला जो है वो बन के उभरा है।
विपक्ष यहाँ पर इस घटना के बाद जिस तरह से इस पर लीपापोती कर रहा है, लेकिन यहाँ पर बीजेपी और जेडीयू ने चौतरफा घेर लिया है और ना सिर्फ यहाँ पर उसके लिए जिम्मेदार बताया जा रहा है, लालू प्रसाद यादव को घेरा जा रहा है, लेकिन इस पूरे मामले पर जिस तरह से लालू परिवार खामोशी बरत रहा है उसका क्या?
देखिए, खामोशी नहीं बरत रहा, ये लोग तो आरोप लगा रहे हैं, तेजस्वी यादव आरोप लगा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने करवाया, लालू प्रसाद यादव के परिवार के दूसरे लोग भी कह रहे हैं, राजद के नेता भी कह रहे हैं कि ये प्रशासनिक विफलता है, वहां Rohini Acharya के साथ बदतमीजी की गई। Rohini Acharya ने खुद भी कहा कि जब हम वहां गए तो हुटिंग हुआ, मेरा विरोध हुआ, मुझे गालियां दी गई। भाई, अगर आप किसी बूथ पर जाती हो और वहां के लोग आपका समर्थन नहीं करते हैं तो आपको थोड़े बहुत नाराजगी का सामना तो करना पड़ेगा, लेकिन नाराजगी का सामना करना पड़े तो इसका मतलब गोलीबारी तो नहीं करवा देंगे, मारपीट तो नहीं करवा देंगे। तो ये इन लोगों के लिए बहुत बड़ा झटका लगा है अभी, क्योंकि Bihar की राजनीति में इस बात की चर्चा हमेशा से होती रही है कि नीतीश कुमार की सरकार, नीतीश कुमार चाहे जो करे, बेहतर परफॉर्मेंस कर पाए या नहीं कर पाए, जब जब भारतीय जनता पार्टी के साथ वो सरकार बना के रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर की समस्याएं बेहतर रही है, वहां पर प्रशासन बेहतर रहा है। और अभी वाल्मीकि नगर में चुनाव होना है, वहां की रिपोर्ट देखिए, कई मीडिया वाले भी गए वहां, ग्राउंड रिपोर्ट सब है, वहां के लोगों से बात कीजिए, कई लोग यही बात करते हैं कि नीतीश कुमार भले ही कुछ गलत करते हैं, वो प्रशासनिक तौर पर अगर देखा जाए तो अफसरशाही को बढ़ावा दे रहे हैं, लेकिन करे क्या। हमारे गांव में पहले रात के सात बजे के बाद कोई निकलता नहीं था, डकैत आ जाता था, डाकू आ जाता था, चोर लुटेरे ऐसे ही घूमते थे। और अब वो कुछ समय से स्थितियां बदली, नीतीश कुमार ने उस चीज को बदला। तो अब हम क्या ये सोचकर चले कि फिर हम वो पंद्रह साल पहले वाले उस जंगल राज में जीने के लिए तैयार हों? कई नए लड़के जो हैं युवा पीढ़ी के, वो लोग इस बात में थोड़े कंफ्यूज हैं कि ये तेजस्वी यादव है, वो कुछ नए राजनीति करने वाले हैं, ये कुछ बेहतर काम करने वाले हैं। लेकिन ये घटना सामने आई, उसके बाद तो ये सवाल उठ रहे हैं कि लालू प्रसाद यादव ही नहीं, उनके बच्चे भी उसी माइंडसेट से हैं, भले ही इनको अब तक मौका कहां मिला। विधानसभा में भी नीतीश कुमार के साथ दो बार सरकार चलाए और नीतीश कुमार ने कंट्रोल करने की पूरी कोशिश की, जैसे ही कंट्रोल से बाहर गया नीतीश कुमार ने इनका साथ छोड़ दिया। तो ऐसे स्थिति में आगे के चरण में जो सिक्स्थ और सेवेंथ फेज में चुनाव होने वाले हैं उस पर इसका बड़ा असर पड़ेगा, क्योंकि Bihar में मुद्दा ही यही रहा है कि जंगल राज को हमें वापस लाना है या फिर हमें बेहतर लॉ एंड ऑर्डर के साथ बेहतर शांतिपूर्ण जिंदगी जीना है।
सवालों में तो इस वक्त पश्चिम बंगाल में mallikarjun kharge और adhir ranjan चौधरी के बीच जो तलखी देखी जा रही है, इनके रिश्तों की भी पोल खुल गई है और सवालों में तो इनका रिश्ता भी है।
देखिए, आपने सही कहा कि थोड़ा टोन डाउन कर गए खड़गे साहब। खड़गे साहब को लग रहा था कि वो वाकई में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हैं, वो जो कह देंगे वो ब्रह्म की, ब्रह्मा की लकीर हो जाएगी ना। इन्होंने तो जोश में आकर के कह दिया कि जिसको रहना है रहो, जिसको जाना है जाओ। तो जाने की तैयारी शुरू हो गई, कालिख पुतने लग गया और बड़े ही स्मार्टली तरीके से लोगों ने कालिख पोता। सिर्फ खड़गे साहब के चेहरे पे कालिख थी, बाकी लोगों के चेहरे पे कालिख नहीं थी। और मैसेज भी पहुंचा दिया गया कि अच्छा, अगर आप ममता के साथ खड़े हैं और इस तरह का बयान देंगे तो आगे दो फेजेस में कांग्रेसी सीधे जाकर के भारतीय जनता पार्टी को वोट करेंगे। ममता से अगर आप वहां लड़ते हुए नजर नहीं आओगे तो आपका वजूद खत्म हो जाएगा। ये छोटी सी बात खड़गे साहब समझ नहीं सके, उनको लोगों ने समझाया होगा। राहुल गांधी, सोनिया गांधी की तरफ से थोड़ी सी जो है उनको ज्ञान दिया गया होगा कि ये क्या आपने किया। कुछ बातें तो ठीक है, कुछ बातें चुनाव के नतीजों के बाद शुरू होगी। आपने चुनाव नतीजे से पहले ही कह दिया और अपने ही सबसे बड़े लीडर को आपने इस तरीके से ट्रीट किया जैसे कि वो कोई छोटा मोटा लोकल लीडर हो। वो कांग्रेस पार्टी का लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष है और आप राज्यसभा में बैठे हुए हो। वो चुनाव जीत के आता है, आप चुनाव हारते हो। तो ऐसे में मुझे लगता है कि दो फेजेस जो बचे हुए हैं वो तो भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही, जो कहते हैं कि फर्टाइल जमीन है। पिछली बार यहाँ पे ममता बनर्जी का परचम लहराया था, इस बार रिश्ता वहाँ कुछ अलग सा पलटा है और इसीलिए कांग्रेस पार्टी को ये लगा वहाँ के रणनीति का। इवन तो मैं तो ये कह रहा हूं कि इवन ममता बनर्जी ने फोन किया होगा कि हमारे इंटेलिजेंस वाले बता रहे हैं कि सब जा रहा है बीजेपी में कांग्रेस का वोटर, इनको मना कीजिए, ये बहुत बड़ी चूक हो गई। तो इसलिए खड़गे साहब बैकफुट पर नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल खड़गे साहब बैकफुट पर, लेकिन जिस तरह से adhir ranjan चौधरी, ये कोई पहला मौका नहीं था जब उन्होंने इस तरह की बयानबाजी की हो, चाहे सोनिया गांधी या mallikarjun kharge, वो पहले भी कह चुके हैं कि यहाँ पर अगर टीएमसी से बेहतर है कि आप बीजेपी को वोट देते हैं।
बिल्कुल ये कहना ही चाहिए, क्योंकि adhir ranjan चौधरी ये जानते हैं कि ममता बनर्जी और ममता बनर्जी का विरोध, यही दो तरह की राजनीति पश्चिम बंगाल में अभी चल रही है। ममता बनर्जी का विरोधी वोटर है वो अलग-अलग खेमों में हो सकता है, कांग्रेस लेफ्ट के साथ हो सकता है, भारतीय जनता पार्टी के साथ हो सकता है, लेकिन कांग्रेस के लिए समस्या है, अगर फिर से लेफ्ट भी मजबूत हुआ तो कांग्रेस का वैल्यू नहीं रहेगा वहां पर। पिछली बार कहां कांग्रेस और लेफ्ट के बीच समझौता हो पाया था, इस बार तो ये लोग मिलजुल कर किसी तरीके से मजबूरी में एक गठबंधन बनाने की कोशिश की, उसमें भी कांग्रेस को सरेंडर ही करना पड़ा। ये कांग्रेस पार्टी की अपनी परेशानियों की वजह से हुई है, लेकिन adhir ranjan चौधरी तो वो राजनीति कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की, और वो देख रहे हैं कि भविष्य क्या हो सकता है। यहां पर कांग्रेस में इसी बात पर चर्चा चली जब खड़गे साहब ने ऐसी बात कह दी, वह जो डॉक्टर साहब ने कहा वो बहुत बड़ी बात है कि कहीं ममता बनर्जी ने ही डांट नहीं लगाई होगी कि सब कांग्रेस के वोटर जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के साथ, तो इसलिए फिर तो हमारा जो आगे के फेजेज में चुनाव होने वाला है एक भी सीट न मिलेगी। भारतीय जनता पार्टी 30 प्लस की बात कर रही थी, 35 प्लस होने जा रही है। तो इसलिए इन लोगों ने बैठक की और कांग्रेस में तो इतनी बातें उठी कि कहीं हम लोग यही भूल तो नहीं कर रहे जो ममता बनर्जी के साथ किए थे 1998 में। फिर ऐसा तो नहीं है कि adhir ranjan चौधरी या तो अपने लोकल पार्टी बना ले या पूरे लावो लश्कर के साथ भारतीय जनता पार्टी में चले जाए, और फिर जो अधिकारी बंधुओं को हम नहीं झेल पा रहे हैं, adhir ranjan चौधरी चले गए तो पूरा एक सेगमेंट कांग्रेस का एक संगठन उनके साथ चला जाएगा और फिर तो कांग्रेस वहां से आउट ही माना जाए, वहां पर कांग्रेस का अस्तित्व नहीं रहेगा। तो इसलिए इन लोगों ने चर्चा की और खड़गे ये जो अभी इस उम्र में इनको आराम करना चाहिए, अभी राजनीति में एक्टिव होने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए कांग्रेस के लिए ये दुर्भाग्य की बात है कि वो हर मंच पर ऐसी गलतियां करते हैं। चाहे जवाहरलाल नेहरू के बारे में बोल रहे हों और बोलते हुए कहते हैं उनका सपना था गरीब और गरीब बन जाए, अमीर और अमीर बन जाए। राहुल गांधी के बारे में कह देंगे, राजीव गांधी की बात करते हुए कि राहुल गांधी स्वर्गीय हो गए। तो कई बार ऐसे भूल चूक इनसे होती है। अब इस उम्र में आप एक्टिव करोगे तो ये दिक्कतें होगी, इसलिए mallikarjun kharge ने माफी मांगने के अंदाज में adhir ranjan चौधरी से बात की है, लेकिन उनको लग गया है कि ये जो दिल्ली में बैठे हुए ये गांधी नेहरू परिवार के चमचे हैं, ये हमें आगे बढ़ने नहीं देंगे, इसलिए उन्होंने विकल्प तैयार करके रखा है। अब आगे चुनाव के नतीजों के बाद क्या होता है, ये कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व सोच के रखें कि बंगाल में एक बड़ा तबका है adhir ranjan चौधरी के साथ पार्टी छोड़ने वाला है।
चलिए, इस तमाम जानकारी के लिए और सटीक विश्लेषण के लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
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 तो Bihar और पश्चिम बंगाल से आई इन खबरों ने विपक्षी खेमे की टेंशन जरूर बढ़ा दी है, साथ ही RJD और कांग्रेस की मुश्किलें भी बढ़ा दी हैं। ऐसे में देखना होगा कि Bihar और बंगाल के चुनावी समीकरण इस बार किसके साथ यहां पर देते हैं। वैसे पीएम मोदी ने तीसरी बार सत्ता संभालने के लिए अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। अब बस इंतजार 4 जून के जब नतीजों का ऐलान होगा उसका किया जा रहा है। बैटल में आज के लिए इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital tv को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।